महेंदर सेंग धोनी दे ग्रेटस्ट फिनिशर एवर ऐसा पूरी दुनिया मानती है और धोनी के रिकॉर्ड्स भी काफी हद तक इस बात की पुष्टी करते हैं उसी धोनी ने 21 अपरेल की रात मुंबई इंडियन्स के खिलाप एक बार फिर से अपनी फिनिशिंग एबिलिटी दिखाई आखरी ओवर में CSK को जीत के लिए 17 रन की जरूरत थी ब्रावो द्वारा लिए गए एक सिंगल के बाद धोनी ने चार गेंदू में 16 रन मना कर चैन्नेई सुपकिंग्स को इस सीजन की दूसरी जीत दिला दी इससे पहले रविंद्र जडेजा ने टॉस जीत कर पहले बोलिंग का फैसला किया और मुकेश शौदरी अकेले दम पर उनके इस फैसले को सही साबित करते नजर आ रहे थे मुकेश ने पहले ही ओवर में रोहिच शर्मा और इशान किशन को बिना खाता खोले वापस लोटा दिया और फिर अपने अगले ओवर में उन्होंने डिवाल ब्रेविस को दोनी के हाथों क्याच कराया इतना ही नहीं अभी और सुनिये मुकेश ने मुंबई के सबसे खतरनाक बल्लेबास सूरिकुमार यादव का क्याच भी पकड़ा सूरिया ने 21 गेंदों पर 32 रन की पारी खेली जबकि युआ बल्लेबास सिलक शर्मा 43 गेंदों पर 51 रन मना कर नाबाद लोटे डेब्यू कर रहे रितिक शौकीन ने 25 रन मनाए जबकि जैदेव नदकट ने 9 गेंदों पर 19 रन की पारी खेली मुंबई ने 20 ओवर्स में 155 रन मनाए चेन्ने के लिए मुकेश शौधरी ने सबसे ज़ादा 3 विकेट लिए जबकि ड्वेन ब्रावो के खाते में 2 विकेट गया जवाब में चेन्ने की शुरुआत भी अच्छी नहीं रही बाद में 8 वे नंबर पर आए ड्वेन फ्रिटोरियस ने 14 गेंदों पर 22 रन की 30 पारी खेली लेकिन अंत में मैच फिनिश किया महेंदर सिंग धोनी ने 13 गेंदों पर 28 रन मनाने वाले धोनी ने जैदेव उनदकट द्वारा फेके गए आकरी ओवर में इस जीत के बाद धोनी की जै जै होनी ही थी और हुई भी इंग्लेंड के पूर्व कप्तान माइचल बॉन ने माच के बाद ट्वीट किया सर्वकालीन महान लास्ट ओवर हिटर अफगान लेक्स्पिनर आशित खान ने ट्वीट किया MSD द फिनिशर CSK के पूर्व प्लेयर सुरेश रहना ने ट्वीट किया बढ़िया खेल इसके पर महिंद्रा ग्रूप के चैमेन आनंद महिंद्रा ने ट्वीट किया वेल मैं बस इतना कह सकता हूँ कि मुझे बेहद खुशी है कि महिंद्रा में हमारे पास MAHI माही लेटर्स हैं सीजन की दूसरी जीत के बाद भी चैन नहीं अभी पॉइंट्स टेबल में नवे नंबर पर है जबकि मुंबई की टीम लास्ट पर बनी हुई है यह खबर आपके लिए लिखे है सूरज ने ऐसे ही खेल से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहे ललन टॉप स्पॉट्स पडोसियों की तान और गूगल बाबा के ज्यान में फसे मम्मी पापा के लिए अब आ गया समाधान और नारी का नया शो परवरिश जो आपके बच्चे की पढ़ाई से लेकर उसकी डायेट्स तक आपका देगा साथ यह है एक कंप्लीट शो आपके बच्चे के लिए और आपके लिए तो देखना मत बूलिएगा हर बुधवार और नारी पर परवरिश गीतिका के साथ